उत्तर प्रदेश में पृथ्वीराज चौहान मूवी को टैक्स फ्री कर दिया है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने यह ऐलान किया है। इस पर ज्यादा बातचीत करने के लिए फिलहाल मेरे साथ मौजूद है केंद्रीय राज्य मंत्री बीएल वर्मा, जिनसे हम बात करने वाले हैं। कल खुद जो है गृह मंत्री अमित शाह इस मूवी को देखने के लिए पहुंचे थे और अब योगी आदित्यनाथ ने भी इस मूवी को टैक्स फ्री कर दिया है। आप कब देखने वाले हैं और आपको क्या लगता है कि ऐसी मूवियां बनाई जानी चाहिए? क्योंकि लगातार एक बात का जिक्र जरूर हो रहा है कि मुगलों की जो है अक्सर जीत और सम्राटों की अक्सर हार ही पिक्चरों में दिखाई जाती थी।
देखिए, पृथ्वीराज चौहान की जो फिल्म माननीय अमित शाह जी ने देखी है और उस फिल्म की जिस तरह से सब परिवार देख कर के प्रशंसा की है, मैंने आज समाचार पत्रों में पढ़ा है, टेलीविज़न पर देखा है और आज उत्तर प्रदेश में योगी जी पूरे मंत्रिमंडल के साथ फिल्म देख रहे हैं, उस फिल्म को टैक्स फ्री भी किया है। तो जिज्ञासा मेरी ही नहीं, न जाने कितने लोगों की जागी होगी, जल्दी से फिल्म को देखा जाए।
आपको लगता है कि एक बार इतिहास पर फिर से चिंतन करने की जरूरत है, क्योंकि जिस तरीके से कई आपकी पार्टी के नेता बयान दे रहे हैं कि पहले कांग्रेस के समय में देखा जाता था कि मुगलों की जीत, सम्राटों की हार, इस तरीके का इतिहास किताबों में पढ़ा है, अब इतिहास को भी परिवर्तन या इतिहास पर भी चिंतन करने की जरूरत है?
देखिए, इतिहास के बारे में बहुत ज़्यादा मैं नहीं कहूँगा, लेकिन मैं कह सकता हूँ कि हमारे देश में तुष्टिकरण की राजनीति ज़्यादा रही है और मुगल शासकों में जिस तरह से हमारे देश में किस किस प्रकार के ऐसे घटनाएं हुई जिनके लिए आज भी हमको शर्म से सिर झुकता है। और बाबर जैसे आक्रांता जिन्होंने भगवान श्री राम के मंदिर को तोड़ करके हिंदू संस्कृति को नष्ट करने का काम किया था और आज 500 साल के बाद में भगवान श्री राम का मंदिर कोर्ट के आदेश के बाद ही बनना है। मैं आज माननीय बाबूजी कल्याण सिंह जी नहीं हैं, छः दस छः दिसंबर उन्नीस सौ बानवे के लिए जब ये ढांचा ढाने की घटना हुई थी, उस समय माननीय बाबूजी कल्याण सिंह ने अपनी सरकार को वरदान किया था। तो मैं कह सकता हूं कि चार सौ चौंसठ साल पुराना ढांचा जिस दिन 6 दिसंबर बानवे को गया था, मार्ग उसी दिन प्रशस्त हो गया था राम मंदिर बनने का। और आज हमारे विरोधी पहले कहते थे कि भाजपा के लोग कहते हैं कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे, तो मैं कह सकता हूं कि वो जाकर देख लें, राम मंदिर बनना प्रारंभ हो गया है। योगी जी ने राम मंदिर की नींव भी रख दी, ईंट भी रख दी है और बहुत जल्दी से भव्य राम मंदिर बनेगा।
कहीं ना कहीं राजनीति जो है नजर आ रही है कि बॉलीवुड को कितना समर्थन मिल रहा है कुछ मुद्दों को लेकर, चाहे कंगना रनौत की मूवीज की हम चर्चा करें, यहाँ पर कश्मीर फाइल का जिक्र करें और अब सम्राट की बात करें, पृथ्वीराज चौहान सम्राट की, तो आपको ऐसे में लगता है कि जो भी मूवीज संस्कृति से रिलेटेड बनेगी भाजपा उसको समर्थन देंगी?
देखिए, बॉलीवुड के सभी तरह के कलाकार रहते हैं, लेकिन जो वास्तव में देशभक्ति की फिल्में बनाते हैं, जो लगता है कि हमारी संस्कृति है उसको बढ़ावा देने की बात करते हैं, लगता है कि हमारे जो जिन्होंने इस देश के लिए काम किया है उनके ऊपर आप फिल्म बनाते हैं तो अच्छा लगता है। अब वो आज भी मुगलों की बात करेंगे, आज भी उनको तुष्टिकरण की जो बात बात करते आए उन्हीं की बात करेंगे, तो मुझे लगता है कि आज वो समय नहीं रह गया है। आज चाहे वो कश्मीर फाइल की बात हो, चाहे सम्राट चंद्रगुप्त जो है पृथ्वीराज चौहान की बात हो, और ये इस प्रकार की फिल्में जब आती हैं तो लोगों को लगता है, और भारत माता की जय बोल करके जब सिनेमा हॉल से लोग निकलते हैं तो मुझे लगता है कि लोगों का स्वाभिमान जो है जो जिंदा होता है, स्वाभिमान से वो कह सकते हैं कि आज ऐसी फिल्म बनाई जा रही है जो वास्तव में हम लोगों के लिए कहीं ना कहीं गर्व होता है उनका।
एक आखिरी सवाल, आजम जी और अखिलेश जी को देखकर क्या लगता है, कोई एक कहावत भी थी कि ये रिश्ता क्या कहलाता है, ऐसी बातें भी चलती है, आपके हिसाब से ये रिश्ता क्या कहलाता है कल जिस तरीके से मुलाकात हुई है?
देखिए, ये रिश्ता क्या कहलाता है, मैं कह सकता हूँ कि अखिलेश यादव का जो इतिहास रहा है तो उनके बारे में कह सकता हूँ कि अखिलेश यादव के बारे में मैं कहूँ कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसको उन्होंने ठगा नहीं।
आजम जी को लेकर लगता है कि रामपुर से उनकी धर्मपत्नी को या उन्हीं के द्वारा भेजे गए किसी व्यक्ति को चुनाव लड़ाने की अखिलेश की कहीं ना कहीं इच्छा है, यही वजह है जो अखिलेश जी कल मिलने पहुंचे आजम खान जी से?
अखिलेश यादव चाहे जिसको चुनाव लड़ा लें, लेकिन मैं कह सकता हूं कि रामपुर में इस बार कमल खिलने वाला है और हमने डॉक्टर नेपाल सिंह के द्वारा कमल खिलाया भी था और फिर से माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में पूरे देश में कमल खिला है, तो मुझे लगता है कि रामपुर में भी इस उपचुनाव में कमल खिलेगा।
तो चलिए, आजकल भाजपा सवाल पूछ रही है आजम और अखिलेश के रिश्ते पे कि ये रिश्ता क्या कहलाता है, और खुद केंद्रीय मंत्री कह रहे हैं कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसको अखिलेश ने ठगा नहीं। कैमरा पर्सन रोहन के साथ मैं भावना, R9 NEWS, दिल्ली।